हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम गुलाब के फूलों वाली तोरन पट्टी बनाएंगे, जिसको बनाना बहुत आसान है। फ्रेंड, इसमें वूल भी बहुत कम लगती है। तो फ्रेंड, इसमें मैंने वाइट कलर, ग्रीन, रेड और पिंक कलर यूज़ किया है। तो फ्रेंड, इसमें जो वाइट कलर है इसमें सत्रह ग्राम वूल लगी है, सेवनटीन ग्राम वूल लगी है। और मैंने इसमें जो फ्लावर, रेड कलर के फ्लावर है, वो मैंने तीन फ्लावर लगाए हैं, एक, दो और ये तीन। तो तीन फ्लावर मैंने रेड के लगाए हैं, तीन ही मैंने ये पिंक कलर के लगाए हैं। ये देखिए फ्रेंड, तीन पिंक कलर के लगाए हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें रेड कलर में जो वूल लगी है वो नौ ग्राम लगी है, पिंक कलर में भी नौ ग्राम लगी है, और जो ये ग्रीन कलर में है ये हमारी तीन ग्राम वूल लगी है। तो बहुत कम वूल में ही फ्रेंड ये तोरन पट्टी बनकर तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, बनाना बहुत आसान है। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम तोरन पट्टी बनाएंगे। मैं वाइट कलर से तोरन पट्टी बनाऊंगी। तो सबसे पहले हम ये स्लिप नोट लगाएंगे। फ्रेंड, मैंने ये three point seven five M M का हुक लिया है। तो उसके बाद हम तेरह चेन लगाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तो मैंने ये तेरह चेन लगा ली हैं। अब हम क्या करेंगे, तो एक, दो, तीन, ये तीन चेन छोड़ के फोर्थ चेन में हम फ्रेंड्स डबल क्रोशिया करेंगे। ये जो चेन है, इस चेन को भी हमने डबल क्रोशिया में ले लिया। फ्रेंड्स, हम हर चेन पे डबल क्रोशिया करेंगे। तो फिर हम इस तरह से हम हर चेन में डबल क्रोशिया करेंगे। फ्रेंड, इस तरह से हम डबल क्रोशिया करेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन लगाएंगे, उल्टा देंगे। अब फर्स्ट चेन को छोड़कर सेकंड चेन में हम, सेकंड चेन में फ्रेंड हम डबल क्रोशिया कर देंगे, क्योंकि जो चेन है इसको भी हमने डबल क्रोशिया में ले लिया। तो फिर हर चेन के ऊपर हम डबल क्रोशिया करेंगे। लास्ट में जो चेन थी वहाँ पे भी हम डबल क्रोशिया कर देंगे। फिर तीन चेन लगाएंगे, उल्टा देंगे। फिर फर्स्ट चेन को छोड़कर सेकंड चेन में हम डबल क्रोशिया करेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम पट्टी बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, तो इस तरह से फ्रेंड हम ये तोरण पट्टी बनाएंगे। हम यहाँ से डबल crochet करते हैं यहाँ तक आएंगे, फिर तीन चेन लगा के फिर हम उल्टा देंगे, फिर हम उल्टा के फिर यहाँ से हम यहाँ तक डबल क्रोशिया करेंगे। तो ये हमारे टोटल डबल क्रोशिया हमारे ग्यारह आएंगे। एक दो, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, तो ये टोटल ग्यारह डबल क्रोशिया आएंगे। तो इस तरह से हम ये पट्टी बनाएंगे। तो जितनी लेंथ चाहिए फ्रेंड्स उतनी बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आप पहले जहाँ पे आपने ये तोरण लगाना है तो वहाँ का आप नाप ले लीजिए, उसके अकॉर्डिंग फिर आप ये उतनी ही लेंथ की आप पट्टी बनाइए। मैंने ये तोरन पट्टी भी बना ली है, नाप कर बताती हूँ। इसको पहले हम फोल्ड कर लेते हैं। एंड ये सतारह इंच, तो ये मैंने फोल्ड की है। ये टोटल अब ये थर्टी फोर इंच लिया मैंने। तो आप ने जहाँ पे ये लगानी है उसका नाप लेके फिर आप उतनी ही पट्टी रखिए। तो फ्रेंड अब हम बहुत ही आसान तरीके से पट्टी के ऊपर जो लगाएंगे हम गुलाब का फूल लगाएंगे। तो अब हम गुलाब का फूल बनाते हैं। ये मैंने फोर एम एम का हुक लिया है, तो ये चार प्लाई की ऊन है। सबसे पहले हम स्लिप नॉट लगाएंगे।
उसके बाद फ्रेंड्स हम 51 चेन लगाएंगे।
फ्रेंड मैंने ये 51 चेन लगा ली है। अगर आपने इससे बड़ा बनाना है तो आप 61, 71, 81 इस तरह से चेन लगा। तो फ्रेंड अगर छोटा बनाना है तो जैसे मैंने 51, आप 41, 31, 21 इस तरह से चेन लीजिए। अब फर्स्ट चेन को छोड़ के इन चेन में हम करेंगे सिंगल क्रोशिया। इस तरह से फ्रेंड्स हम हर चेन में हम कर लेंगे सिंगल क्रोशिया। ये देखिए, तो इस तरह से हम हर चेन में सिंगल क्रोशिया करते हुए ये पूरी रो हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड मैंने हर चेन में सिंगल क्रोशिया कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक चेन लगाएंगे, उल्टा देंगे। पहले हम फर्स्ट चेन के ऊपर हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम नेक्स्ट चेन में हम पांच बार डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पांच बार डबल क्रोशिया कर लिया। फिर नेक्स्ट चेन में हम करेंगे सिंगल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट चेन में फिर करेंगे सिंगल क्रोशिया, यानी दो बार हमने सिंगल क्रोशिया कर लिया। फिर उससे नेक्स्ट चेन में करेंगे हम पांच बार डबल क्रोशिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर नेक्स्ट चेन में करेंगे हम सिंगल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट चेन में करेंगे हम सिंगल क्रोशिया, यानी दो बार हमने सिंगल क्रोशिया करना है। उससे नेक्स्ट चेन में हम फिर पांच बार डबल क्रोशिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए ये पत्तियां बन रही है फ्रेंड्स। नेक्स्ट चेन में करेंगे हम सिंगल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट चेन में करेंगे हम सिंगल क्रोशिया, यानी दो बार सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर उससे नेक्स्ट चेन में करेंगे हम एक ही पांच बार डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से ये पत्तियां बनेंगी। तो इस, इस तरह से हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने ये पत्तियाँ बना ली हैं। लास्ट में हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम कर देंगे सिंगल क्रोशिया, एक चेन लगाएंगे और हम ज़्यादा वूल काटेंगे और यहाँ पे हम बंद कर देंगे। ये हमारी सीधी साइड है, सीधी साइड से हम इस तरह से फोल्ड करेंगे, ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। हमने फोल्ड कर लिया। अब बैक साइड से हम सभी को इकट्ठा ही हम स्टिच करेंगे इस तरह से। पीछे से हम इस तरह से बंद कर देंगे, लॉक कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड, गुलाब का फूल बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड अब इसकी हम पत्तियां बनाएंगे। पत्तियां हम ग्रीन कलर से बनाएंगे फ्रेंड्स। इसके लिए पहले सबसे पहले हम स्लिप not लगाएंगे, छः चेन लगाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो जो फर्स्ट चेन है उसमें हम कर देंगे स्लिप स्टिच।
फिर दो चेन लगाएंगे। अब हम यहाँ पे अब डबल क्रोशिया करेंगे सात बार। पहले एक, फिर थोड़ी सी वूल ऊपर लेके जाएंगे, दो, फिर थोड़ी सी वूल ऊपर लेके जाएंगे, तीन, फिर थोड़ी सी वूल को हम थोड़ा सा खींचेंगे इस तरह से, चार, ये देखिए, फिर थोड़ा सा वूल खींचेंगे, पाँच, यानी कम से हम पहले छोटा फिर बड़ा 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 इस तरह से हम करेंगे, पाँच, फिर थोड़ा सा वूल ऊपर लेके जाएंगे, छः, फिर थोड़ी सी वूल हम इस तरह से खींचेंगे, सात, फिर तीन चेन लेंगे, फिर फर्स्ट चेन में हम इस तरह से स्लिप स्टिच कर देंगे। उसके बाद फिर दोबारा से हम ये देखिए एक, फिर उससे कम खींचेंगे, दो, फिर कम खींचेंगे, तीन, फिर कम खींचेंगे, चार, फिर उससे कम खींचेंगे, पाँच, उससे कम खींचेंगे, छः, फिर वैसे हम ये करेंगे सात। तो ये देखिए, फिर दो चेन लगाएंगे, फिर यहीं पे हम कर देंगे स्लिप स्टिच। ये देखिए, ये पत्ता बन गया फ्रेंड्स, ये देखिए। फिर पांच चेन लगाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, पांच चेन लगाने के बाद फिर छः चेन और लगाएंगे हम, एक यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः। अब इसको थोड़ा सा उल्टा लेंगे, उल्टा के यहाँ पे करेंगे हम ये, फिर दो चेन लगाएंगे, फिर वैसे ही अब हम करेंगे डबल क्रोशिया एक। फिर
फ्रेंड जैसे हमने पहला पत्ता बनाया है सेम वैसे ही हम ये पत्ता भी बना लेंगे।
फिर एक चेन लगाएंगे, फिर यहाँ पे थोड़ी सी वूल को काट के, क्योंकि हमने फ्लावर के साथ जोड़ेंगे इस पत्ती को, काट दिया। अब इसको हम बंद कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमारी पत्ती बन गई है इस तरह से। हम ये देखिए फ्रेंड, गुलाब का फूल फ्रेंड बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम फ्रेंड्स सभी जितने फूल हमारे को चाहिए उतने हम बना लेंगे। फ्रेंड मैंने रेड और पिंक दो कलर में ये गुलाब के फूल बनाए हैं। तो अब इसको हम, अब इसको हम यहाँ तोरण यहाँ पे लगाएंगे, पट्टी पे लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रेंड एक रेड वाला लगाएंगे, एक हम पिंक वाला लगाएंगे, फिर रेड वाला लगाएंगे, फिर हम पिंक वाला लगाएंगे। इस तरह से हम ये लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक लगा के दिखा देती हूँ मैं आपको। इस तरह से लगाएंगे हम। आपने ये कितनी कितनी दूर दूरी पे लगाना है गुलाब का फूल, जैसे मैंने इतना स्पेस छोड़ना है, उसके बाद फिर मैं यहाँ पे लगाऊंगी, फिर इतना स्पेस छोड़ के फिर मैं यहाँ पे लगाऊंगी। तो ये अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। फिर हम ये पूरे स्टिच करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स गुलाब के फूलों वाली तोरण पट्टी बनकर तैयार हो गई है फ्रेंड्स। बहुत ही सुंदर पट्टी बनी है फ्रेंड्स।
ये देखिए फ्रेंड। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दोबारा मत भूलिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।